नमस्का दोस्तों इस वीडियो में आपको पाल सैली की भीधिवत जानकारी देंगे और वो सभी जानकारी देंगे जो की एक्जाम में पूछा जाता है और बहुत ही इंपोर्टेंट है पाल सैली से रिलीटेड ठीक है इसके पश्चात इस राजवन्स में क्रम्स, धर्मपाल, देवपाल, नारायणडपाल, महीपाल जैसे महतपूर्ट सासक हुए और पाल काल में कला की भारे उन्नत हुए राजवन्स का अंतिम सासक था और इसको सामंत से ने पराजित करके अपना अधिकबार प्राप्ट कर लिया था पाल साली के चित्रों में आजनता साली की बिसेस्ताइं मिलती है और यूं कहें कि जनता साली की एक बिकृत साली का रूब ही पाल सहली कहा जाता है क्योंकि यहां पे चित्र जो मिले है और 22.25 कुड़े 2.25 इंच के ताड़ पत्र पर बने है और पोथी चित्र में आयताकार या वरगा का अंतराल में अंकित किये गए चित्र है चित्रों का बीसे महायान और ब्रजियान बौध धर्म की ग्रंथों की बीसे वस्तू रही है और पाल सहली के अधिकांस पोथिया बंगाल बिहार नेपाल आधिकेंद्रों पर चित्र की गई है और ताड़ पत्रों के मद्ध में बने चित्रों का बीसे महायान की देवी देव टाओं से संबंधित रहा है, जबकि समन्ने पत्रों के दोनों और के पदों पर आलेखन वो जातक कथाओं का सुंदर चित्रन भी किया गया है, पाल कलाकारों को ताबे की मुर्तिया बनाने में भी महारत हासिल था, यह बाद आप ध्यान देजिएगे, कि पाल कलाकारों को ता प्रगट नहीं हुए है इसका मुख्य भीसे बौद्ध साईली से संबंधित थी तथा पाल सैली को राज से संड़क्षन पाप्थ हुआ था थिक है तो पाल सैली की संबंधित मुख हमुद्ध योदत हैं वो यह हैं कि पाल सैली का मुख्य उद्देश, बौद ग्रञ्थों क प्रत्विम्बित ग्रंथों के रूपे में भिक्सित करना था और पाल सासकों के समय पट पेंटिंग भी प्रचली था जो लोक कला के रूप में बंगाल चेतर में आज भी जीवित या प्रचलन में है पट चितर लोक जीवन के और हिंदू धार्मिक गरंथों के आधार पर चितर किये गये हैं और इस विद्या के चितरकार जो हैं नील मडी दास और बाल दास गुपाल दास ये सभी हैं पाल सैली की भी सेस्ताओं की बात करें जो कि बहुत इंपोर्टन है और यहां से क्यूस्चन तो बनना तय होता है तो अधिकांस मानो आकृतिवों के चेहरे जो है वो सवाचस्म बने हैं ध्यान दीजेगा कि आपको जैन सैली में भी यही बताय थे कि जो चेहरे बने हैं व प्रणाद पर उनके बने हैं पाल पोथी सैली के चित्रों की दिष्टांत देखे चित्रों के रूप में अंकित कि गए हैं और चित्रों में वर्येता देखे तो ज्यादा तर लाल सफेद और काले रंग का इस्तेमाल किया गया है और बाद में सुनहरे और बैगनी रंगों का भी प्रियोग नहीं किया गया है ध्यान देजेगा कि सुनहरे और बैगनी रंगों का प्रियोग नहीं किया गया है चित्रों की रेखाएं कठोर है किन्टु अलंकारिकता को समेटे हुई है ठीक है पाल सैली की अधिकांस पोथियां एसियाटिक सोसाइटी आफ बंगाल में सुरक्षित हैं पूछा जाता है यहां से क्योस्चन 100% शोर है आता है कि पाल सैली की अधिकांस पोथियां कहां सुरक्षित हैं या कहां इस्तित हैं तो एसियाटिक सोसाइटी आफ बंगाल में सुरक्षित है हेलेन रुबिसो ने पाल सैली को बिहार सैली नाम दिया गया है और हेलेन रुबिसो ने पाल सैली को बिहार सैली कहा है ध्यान दिजेगा कि बहुत इंपोर्टन है कि हेलेन रुबिसो ने पाल सैली को बिहार सैली ना कि धर्म पाल ने बिहार में बहुत अध्यन केंद्र विक्रमसिला और सोमपूरा बिहार अस्थापित किया है और पाल सैली के चित्र बिहार बंगाल में 13. सताब्दी में बनने बंद हो गए थे लेकिन नेपाल में 16. सताब्दी तक वो चलते रहें पाल काल में ही नालंदा और उदंत पुरी जैसे नव बहुत बिहारू की स्थापना हुई है यह बहुत ही important question है कि पाल काल में नालंदा और उदंत पुरी जैसे नव बहुत बिहारू की स्थापना हुई है और विसेज देखे तो लामा तारा नाथ ने पाल सैली को पुर्वी सैली या नाग सैली कहा है ये कई बार पूछा है TGT, PGT, NET, GRF या NBS, KBS सभी में ये question 100% आया है लेकिन अलग-अलग सन में आया है पूछा जाता है कि किस ने पाल सैली को पुर्वी सैली या नाग सैली कहा है उसमें option देता है तो उसमें आपको टिक करना है लामा तारा नाथ ने पाल सैली को पुर्वी सैली या नाग सैली कहा है ठीक है दोस्तो तो ये वीडियो जैसा भी लगा हो आप जरूर कमेंट करके बताइए और इस प्रकार से मुझे वीडियो और बनाने के उत्साह देने के लिए आप इस वीडियो को लाइक करें और दोस्तों तक सेयर करें और मेरे वीडियो को अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों तक सेयर जरूर किया करिए जिसे मेरा उत्साह बढ़ता रहे थैंक यू फर वाचिंग माई वीडियो